अब YouTube shorts का ज़माना है भैया। शॉर्ट्स देखते देखते सारा समय निकल जाता है, क्योंकि ये इंटरनेट के साथ साथ आपको बोर भी नहीं करता। इसलिए लोग अपना ज्यादा समय YouTube shorts देखने में बिता देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, जिन शॉर्ट्स को देखकर आप अपना पूरा पूरा समय बिता रहे हैं, उसके क्रिएटर्स को इससे कोई कमाई नहीं होती। लेकिन अब YouTube जल्द अपने शॉर्ट्स क्रिएटर्स को पैसे कमाने का मौका देने वाला है। चलिए आपको भी बताते हैं पूरी खबर के बारे में। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी एक फरवरी से ही YouTube शॉर्ट वीडियो के लिए मोनेटाइजेशन प्रोसेस शुरू करने वाला है। ऐसे में YouTube partner programme के लिए टर्म प्लान को इस हफ्ते से शुरू किया जा सकता है। बता दें, कहा तो ये भी जा रहा है कि YouTube ऐसा टिकटॉक को टक्कर देने के लिए कर रहा है। ऐसे में अब YouTube shorts पर भी एडवर्टाइजमेंट लगाए जा सकेंगे और शॉर्ट वीडियो के जरिए क्रिएटर्स भी पैसा कमा पाएंगे। YouTube shorts का मोनेटाइजेशन प्रोसेस, जैसा कि हमने आपको बताया कि YouTube shorts monetization process एक फरवरी दो हज़ार तेईस से शुरू किया जा रहा है। ऐसे में शॉर्ट्स क्रिएटर्स को शॉर्ट एड रेवेन्यू के टर्म और कंडीशंस का फॉर्म भरना होगा। तो आप इसका प्रोसेस जान लीजिए। सबसे पहले तो सभी शॉर्ट्स क्रिएटर्स को नए पार्टनर प्रोग्राम के टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना होगा। बता दें, इस फॉर्म को एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो आप YouTube शॉर्ट्स से पैसे नहीं कमा पाएंगे। मोनेटाइजेशन प्रोसेस कंटिन्यू रखने के लिए यूजर्स को दस जुलाई तक फॉर्म को भरना होगा। ऐसे करें YouTube शॉर्ट्स से कमाई। नवभारत टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक YouTube नए शॉर्ट वीडियो के लिए मोनेटाइजेशन के प्रोसेस को YouTube वीडियो की तरह ही करने वाला है। इस पर कंपनी का कहना है, शॉर्ट वीडियो से कमाई का प्रोसेस बिल्कुल YouTube वीडियो के समान ही रहेगा। इससे कमाई का प्रोसेस तीन चीजों से तय किया जाएगा। इसमें सब्सक्राइबर्स की संख्या, वीडियो का वॉच टाइम और ब्रांड प्रमोशन शामिल होंगे। इन तीन तरीकों से YouTube शॉर्ट्स से कमाई की जा सकती है। एलिजिबिलिटी और शेयरिंग परसेंटेज। बता दें, यूट्यूबर्स के शॉर्ट से कमाई करने के लिए कंपनी ने एलिजिबिलिटी और शेयरिंग परसेंटेज भी सेट किया है। सबसे पहले शॉर्ट वीडियो के मोनेटाइजेशन के लिए यूट्यूबर्स के कम से कम हजार सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। इसके साथ ही साल भर में चार हजार घंटे का वॉच टाइम भी पूरा करना होगा। वहीं जिन यूट्यूबर्स के पिछले तीन महीने में दस मिलियन या इससे ज्यादा व्यूज हैं, वो भी मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल होंगे और इसके लिए रिक्वेस्ट भी शेयर कर सकते हैं। YouTube के एड शेयरिंग प्रोसेस के तहत रेवेन्यू का पैंतालीस फीसदी क्रिएटर्स और पचपन फीसदी हिस्सा YouTube को जाएगा। YouTube अपने शेयर से रेवेन्यू का दस फीसदी हिस्सा शॉर्ट वीडियो में यूज होने वाले म्यूजिक क्रिएटर्स को देगा।